आप लोग देख सकते हो मैंने यहाँ पर अपना voter id card download कर लिया है। आज मैं आपको इस वीडियो से बिल्कुल सरल तरीके से सिखाने वाला हूँ कि आप अपना voter id card अपने मोबाइल फ़ोन में कैसे डाउनलोड कर सकते हो, वो भी बिल्कुल सही तरीके से। दोस्तों, यदि आप अपना voter id card अपने मोबाइल फ़ोन में डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपने बिल्कुल सही वीडियो पर क्लिक किया हुआ है। तो ज़्यादा टाइम ना लेते हुए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं और समझ लेते हैं voter id card को डाउनलोड करना। दोस्तों, voter id card को डाउनलोड करने के लिए आपको सबसे पहले क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है और सर्च बार में आपको टाइप कर देना है Votar portal service. जैसे ही आप Votar portal service लिखकर सर्च करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से पहली वेबसाइट देखने को मिल जाएगी, इलेक्शन कमीशन ऑफ। आपको इसी वेबसाइट Votar service पोर्टल पर क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप Votar service पोर्टल पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से स्क्रीन दिखाई देगी। आप लोग देख सकते हो, आप देख सकते हो ऊपर आपको टॉप में दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे, एक लॉगिन का, एक साइन अप का। दोस्तों, voter id card download करने के लिए आपको सबसे पहले इस वेबसाइट पर अपना अकाउंट बनाना होगा। यदि दोस्तों आपने अकाउंट बना रखा है तो आपको लॉगिन वाले सेक्शन पर क्लिक करना है। यदि आपने अकाउंट नहीं बनाया है तो टेंशन मत लीजिए, इस वीडियो को देखने के बाद उस वीडियो को देख लीजिए। हम जो है इस टॉपिक पर ऑलरेडी वीडियो बना चुके हैं कि Votar service पोर्टल पर अकाउंट कैसे बनाते हैं। अकाउंट बनाने के बाद आपको लॉगिन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लॉगिन पर क्लिक कर दें, अकाउंट बनाने के बाद आपको उस वीडियो को देख लेना है। डिस्क्रिप्शन में जो है उस वीडियो की लिंक मिल जाएगी। आपको यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डाल देना है। जिस मोबाइल नंबर से आपने जो है इस वेबसाइट पर अकाउंट बनाया हो वो डाल देना है। फिर आपको यहाँ पर पासवर्ड डाल देना है, जो पासवर्ड आपने डाला हो। यदि आपको पासवर्ड पता नहीं है, भूल गए हैं, तो आप फॉरगॉट पासवर्ड पर क्लिक कर सकते हैं। फिर आपको क्या करना है, इस कैप्चा को फिल करके रिक्वेस्ट ओटीपी पर क्लिक कर देना है। आप देख सकते हो हमने रिक्वेस्ट ओटीपी पर क्लिक कर दिया है। जैसे ही रिक्वेस्ट ओटीपी पर क्लिक किया तो हमारे पास कुछ इस तरीके से एक नया पेज ओपन हो गया और यहाँ पर इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की तरफ से आपको ओटीपी देखने को मिल जाएगी। इस ओटीपी को दोस्तों आपको यहाँ पर टाइप कर देना है। जैसे ही आप इस ओटीपी को यहाँ पर टाइप कर देते हैं तो आपके सामने एक नया पेज देखने को मिलेगा। उसके लिए आपको सबसे पहले वेरीफाई एंड लॉगिन पर क्लिक करना होगा। ओटीपी।
डालने के बाद वेरीफाई एंड लॉगिन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप वेरीफाई एंड लॉगिन पर क्लिक कर देंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से दोबारा से वही पेज देखने को मिल जाएगा। लेकिन अब आपको यहाँ से साइन अप और लॉगिन का ऑप्शन नहीं, बल्कि आपका अपना नाम देखने को मिल जाएगा। फिर आपको क्या करना है, यहाँ देख सकते हो राइट साइड में एक ऑप्शन है EPIC download get digital version of your elector photo identity card. आपको दोस्तों सिंपल तरीके से यहीं पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक कर देंगे तो आप देख सकते हो थोड़ा लोडिंग लेगा तो लोडिंग पूरी हो गई है और कुछ इस तरीके से आपके सामने आ जाएगा। फिर download electronic copy of EPIC card, यदि आपके पास ईपिक नंबर है तो आपको यहाँ पर डाल देना है। यदि आपके पास रेफरेंस नंबर है तो आपको यहाँ पर टाइप कर देना है। इंटर ईपिक नंबर करने के बाद, ये रेफरेंस नंबर डालने के बाद सिलेक्ट स्टेट पर आपको क्लिक करना है और आपको यहाँ से अपनी स्टेट को जो है सिलेक्ट कर लेना है। जैसे मेरी उत्तर प्रदेश है तो मैंने उत्तर प्रदेश सिलेक्ट कर लिया है। अब यहाँ पर ईपिक नंबर डाल देते हैं। आप देख सकते हो कि ईपिक नंबर डाल दिया है, डिस्ट्रिक्ट वो सॉरी स्टेट सिलेक्ट कर लिया। अब आपको सर्च पर क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप सर्च पर करेंगे क्लिक तो आपके सामने एक नया पेज जो है ओपन हो जाएगा। आप लोग देख सकते हो यहाँ पर आपकी पूरी डिटेल देखने को मिल जाएगी। आपका ईपिक नंबर, आपका नाम, आपके फादर का नाम, स्टेट, आप जिस जगह रहते हो वो place, mobile number, email ID आप देख सकते हो। अब आपको यहाँ से सेंड ओटीपी पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सेंड ओटीपी पर क्लिक कर देंगे तो आपके सामने फिर से दोबारा से उसी नंबर पर एक ओटीपी आ जाएगा। आप लोग देख सकते हो। तो सिंपल तरीके से इस ओटीपी को हमें यहाँ पर डाल देना है। जैसे ही आप ओटीपी को डाल देंगे फिर आपको क्या करना है, आपको वेरीफाई पर क्लिक कर देना है। दोस्तों यदि अभी तक आपने अपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। यदि आपको वीडियो पसंद नहीं आती है, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो पाती है, तो आपके लिए कमेंट बॉक्स ओपन है, आप जो लिखना चाहें लिख सकते हैं और वीडियो को डिसलाइक कर सकते हैं। अब आपको डाउनलोड ई पिक पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप डाउनलोड ई पिक पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हो हमारा जो है ई पिक डाउनलोड हो गया है।